hello friends, मैं Ajay Kumar आप सबका स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel Shabar mantro ki shakti में। दोस्तों, सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पर अभी न्यू आए हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ठीक उसके साथ एक बेल का आइकन होगा, उसे भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो है आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम एक ऐसे आयत के बारे में बात करना चाहते हैं, एक ऐसे मंत्र के बारे में बात करना चाहते हैं जो मतलब कि बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली है। दोस्तों, अगर आपको कोई भूत प्रेत परेशान करता है या कोई जिन्न राक्षस या किसी भी तरह का कितना भी बड़ा जिन्न हो, राक्षस हो, वो आपको छू भी नहीं सकेगा। वो आप जबकि कहीं भी जा सकते हैं और कोई भी बुरी शक्ति, नेगेटिव एनर्जी आपको टच नहीं कर सकेगी। बस आप हमारे साथ इस वीडियो में बने रहिए। तो हम आज आपको वो बताने वाले हैं कैसे सिद्ध करना है, क्या करना है, वो आयत क्या है, वो मंत्र क्या है, वो हम आपको बताने वाले हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं। दोस्तों, आप सबको मैं बता दूं, जो आज हम आपको आयत के बारे में बताना चाहते हैं, मंत्र के बारे में बताना चाहते हैं, वो मुसलमानी है। दोस्तों, ये ऐसी आयत है, इसमें इतनी पावर है, अगर आप इसका मतलब कि इसको जाप करके अपनी छाती पर फूंक लगा लेंगे तो आपको कोई भी बुरी शक्ति, नेगेटिव एनर्जी, कोई बुरी आत्मा या शैतान, जिन, राक्षस, चुड़ैल, डाकनी, शाकनी, किसी भी तरह का कोई भी ऐसी नेगेटिव एनर्जी आपको छू नहीं सकेगी। ये आपको दायरा कड़ा करके देगा, ये आपको आपकी देह रक्षा करके देगा। दोस्तों, इसका आप इस्तेमाल काफ़ी तरह से कर सकते हैं। जैसे आप आयतल कुर्सी को बोलकर उस पर फूंक लगाकर यानी कि दम करके अगर आप चारों तरफ अपनी लकीर खींच देंगे तो आपका दायरा कड़ा हो जाएगा। आप किसी भी कुछ भी साधना करते हैं, कुछ भी करते हैं तो आपका एक दायरा कड़ा हो जाएगा। किसी भी तरह की चीज़ आपको छू नहीं सकेगी, उस दायरे के अंदर नहीं आ सकेगी जो आप चाकू के साथ अपने चारों ओर खींच देंगे। दोस्तों, आप इसका इस तरह से भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे पढ़ने के बाद अपनी छाती पर फूंक लगा सकते हैं और अपनी चारों दिशा में फूंक लगा सकते हैं, इससे भी आपकी रक्षा हो जाएगी। दोस्तों, आप लोगों के आ, आप लोगों को आयतल कुर्सी के बारे में ज़्यादा नहीं पता है, लेकिन जो हमारे मुसलमान भाई हैं उनको सब पता होगा कि ये कितनी बड़ी चीज़ है, कितनी बड़ी मतलब कि बहुत ज़्यादा पावर है इसके अंदर। दोस्तों, आज मैं आपके साथ ये शेयर करने वाला हूँ इसको किस तरह से जपना है, कैसे बोलना है, इसको बोलने का सही तरीका आज मैं आपको सब बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि आयतल कुर्सी किस तरह से बोली जा सकती है। ये आपके सामने देखिए, ये रही आयतल कुर्सी।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु अल हय्युल कय्यूम ला ताखुज़ुहू सिनतुम वला नौम लहू मा फिस सामावाती वमा फ़िल अर्ज़ मन लज़ी यशफ़ऊ इंदहू इल्ला बिइज़निही यअलमु मा बैना अयदीहिम वला एहिम बला खल्फहुम वला युहीतून बमा खल्फहुम वला युहीतून बिशैइन इल्मी इल्ला बिमा शा वसिअ कुरसिय्युहु सामावाती वल अर्ज़ वला यऊदुहू हिफ्ज़ुहुमा वहुवल अलिय्युल अज़ीम। दोस्तों मैं आपको फिर से बता देता हूँ, बोलने में कभी-कभी मिस्टेक हो जाती है, जो स्क्रीन पे लिखा वो बिल्कुल सही तरीका है। आपको मैं फिर से बोल के बता देता हूँ। अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु अल हय्युल कय्यूम ला ताखुज़ुहू सिनतुम वला नौम लहू मा फिस सामावाती वमा फ़िल अर्ज़ मन लज़ी यशफ़ऊ इंदहू इल्ला बिइज़निही यअलमु मा बैना अयदीहिम वमा खल्फहुम वला युहीतून बिशैइन बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शा वसिअ कुरसिय्युहु सामावाती बल बल अर्ज़ वला यऊदुहू हिफ्ज़ुहुमा वहुवल अलिय्युल अज़ीम। दोस्तों ये थी आयतल कुर्सी, आपको स्क्रीन पे दिख रही होगी, आपने उतार ली होगी। दोस्तों अगर आप इसको इसको सिद्ध करने की ज़रूरत नहीं होती, आप जैसे इसको जाप करेंगे, आप इसको याद करेंगे ना, तो ये ऑटोमेटिक ही काम करना शुरू कर देगी। जब आप इसको, इसे आयतल कुर्सी बोलते हैं, जब आप इस आयत को पढ़कर अपने चारों ओर फूंक लगाएंगे तो किसी भी तरह की बुरी बला, बुरी शक्ति, नेगेटिव एनर्जी, किया कराया, जादू टोना टोटका कुछ भी हो, ए टू जेड, आपके ऊपर किसी तरह की मूठ भेजी हो, किसी तरह का जिन्न भेजा हो, जिन्नात भेजी हो, राक्षस हो, भूत हो, प्रेत हो, वो आपके पास खड़ नहीं सकेगा। दोस्तों अगर आप इसको जप कर, इसको बोलकर अपनी छाती पर दम कर लेंगे, फूंक लगा लेंगे, तो आपकी देह रक्षा होगी। दोस्तों आप इसका इस्तेमाल किसी के ऊपर भी कर सकते हैं, जैसे अगर कोई भूत प्रेत बाधा से परेशान है तो आप ये पढ़कर उसके ऊपर फूंक सकते हैं और उसे पढ़कर पानी भी दे सकते हैं, उस पानी से नहला भी सकते हैं। दोस्तों इस तरह से आप आयतल कुर्सी का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बहुत ही तिलस्मी है, ये मुसलमानी धर्म के अंदर सबसे ऊपर का ऐसे आयत मानी गई है जो भूत प्रेतों के लिए स्पेशल मानी जाती है। दोस्तों तो आप इसे याद कर लीजिए। अगर आपका फिर भी कोई क्वेश्चन हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम या फिर ट्विटर से कांटेक्ट कर सकते हैं। ये सब लिंक आपको हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। दोस्तों आज की हमारी वीडियो में इतना था। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो आप इसे अभी लाइक शेयर कर दीजिए। हमारी ये वीडियो देखने के लिए।